Hello everyone, आप देख रहे है Natural Delight by Preeti तो वीडियो स्टाट करने से पहले मैं आज आपको दिखाते हूँ कि आज मैंने कौन-कौन से प्लांट्स लगाए हैं ये पाम है, ये कॉक्स कॉम है इन दोनों की वीडियो आप ऐसे भी देख चुकिए इस प्लांट से रिरेटेड ये हैं बिच्चु बेल जो छोटे से पोर्ट में भी बहुत अच्छे से लग सकता है ये कॉक्स कॉम है आज इसको ट्रांस्परेंट किया था मैंने अपने टेर्स गार्डन से मिलब जो मेरी चहत पर प्लांट थे तो अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा सेटल लेकिन एजीली ग्रू हो जाएगा ये इसको बोलते हैं अजवाइन ये रियल में अजवाइन नहीं होती है इसमें अजवाइन जैसी खुश्बू आती इसकी लीव की तो इसकी काफी medicine value है आप कफ अगर disease में इसको यूज कर सकते ये को जो plant अज में लगाया है cypress vine है इसकी leaves बड़ी अच्छी लगती है मुझे इस पे बहुत ये सुंदर छोटा सा red color का flower आता जो velvet जैसा दिखता है cypress vine बोलते हैं इसको ये four o'clock plant है जिस पे four o'clock पे flower bloom होता है different different color आता है red color white color orange color ये मैंने अभी orange color वाला लगाया है यहाँ पे अप्राजीता है अप्राजीता जिसको शंक पुषपी भी बोलते हैं इस पे एक वार मैंने आपको उपर दिखाया था white color का flower वैसा ही flower इस पे blue color में आएगा एक ये वाला है और एक ये वाला है तो बहुत बड़ी से बैल होग ये घनी आप इसको चाहो तो लंबा कर सकते हो आप इसको चाहो तो कटिंग करके बूशी कर सकते हो यहाँ पे मैंने एक potlily लगाया है potlily plant छोटे से pot में भी अच्छे से survive कर जाएगा यहाँ पे spider plant है ये हमारा Mexican petunia है और तो मैं आपको पहले भी दिखा चुकी हूँ ये चीज़ और दिखाती हूँ कि देखे किस तरह से हमारे जो ये pencil cactus है उसमें new new leaves आ रही है अच्छा लगता है जब plant में new growth दिखती है तो चलिए अपना वीडियो स्टाट करते है अपना main topic है वो स्टाट करते हैं ये है कलांचु बहुत ही beautiful plant होता है बहुत ही beautiful flowers आते बंच में flowers आते हैं इसमें तो मैं आज बताती हूँ आज आपको मैं कहां लेकर आई हूँ ये मेरी एक friend है शशी उसी का garden है तो मैं आपको ये दिखाना चाते हूँ कि जरूरी नहीं है कि garden के लिए आपके पास बहुत सारी जमीन हो land हो या terrace हो तभी आपन आपको अपना garden set up कर सकते है आप किस तरह से किसी भी जगे का use करके garden set up कर सकते हैं और ये real में आपको बहुत ही positive energy देगा आप एक बार try करके देखिए मेरा ये बहुत favorite place है जहां पर मैं जब भी मुझे लगता है ना कि थोड़ी से positive energy चीए तो मैं यहां जाती हूँ और fact बोलू तो मैं अपना जो garden फि प्लांट्स और environment को समझने में थोड़ा easy रहेगा यहां पर almost 30 degree Celsius temperature रहता है और बहुत जादा सर्दी यहां बहुत जादा गर्मी नहीं होती है तो चलिए start करते कौन-कौन से plants है तो मैं आपको बताते जाते हूं यह कॉलांचो जो flowering plant है यह भी flowering plant है इसका नेम मुझे नही पता है तो sorry उसके लिए इस पर भी देखिए birds आ रखिए flowers आते हैं इस पर white color के यह potato है यहां पर chili plants है यह गुलदाओदी है जो christian mum बोलते हैं इसको इसमें भी बहुत सारे flowers आते है और छोटी डबल उसकी अलग-अलग varieties भी होती है थोड़ा long भी होता है मैं आपको दिखात जिसकी leaves को यूज करते है vegetables में यहां पर jasmine plant है इसके साथ ही देखिए यह गुलदाओदी मैंने बुला था ना कि इसके छोटा और बड़ा भी आता है यह देखिए कितना बूशी है यह और मैं आपको flowers दिखाती हूं इसके यह देखिए इसके flowers इस तरह से काफी birds इस पर आत प्लांट है वह सारे गुलदाओदी ही है इनके डिफरेंट डिफरेंट कलर आते है और यह देखिए यहां पर एक और प्लांट है यह देखिए फ्लावर आरा कितना चोटा सा प्लांट है यहां पर और इसमें इस तरह से flowering हो रही है यह हमारी तुलसी जी है जिसको जब भी आपके कोई flower भी इस तरह से गिरते रहते ना अगर कुसे भी प्लांट की leaves वगरे भी गिरती है तो वापस आप उनको port में ही डाल दें उससे क्या धिर धिरे यह डिकंपोस होते जाएंगे और प्लांट को fertilizer दे देंगे यह हमारा तुलसी जी है यहां पे हैं सिंगो गंटे की सनलाइट अच्छे से आती है तो यह सारे प्लांट्स जो flowering plants होते हैं उनको sunlight की जुरत होती है यहां पे भी हमारा गुल्दाओदी है यह रोज है बटन रोज जिसमें बहुत बंच में flowers आते हैं आप देख सकते हैं यह थर्ड फ्लोर पे है यह जो garden setup है थर्ड फ्लोर पे है और नीचे अगर आप देख सकते हैं तो वो मेरा second floor पे मेरा है वो मेरे छोटा सा ऐसा ही plants लग कि जब भी आपके जिस जैसे यह है फ्लावर अभी फ्लावर आ रहा है बर्स और है जब इस सारी बर्स ब्लूम कर जाए सारे फ्लावर सा जाए तो आप इसको कट कर दें क्योंकि आप इस पर और फ्लावर नहीं बनेगा तो आप इसको कट कर देंगे ना तो new branches आने लग जा जाएगी यहां पर तुलसी जी है और यह अजवाइन का प्लांट है जो जो मेडिसिंस में भी बहुत यूज आता है आपने देखा भी होगा इसके खुश्बू अजवाइन जैसे होती है लेकिन रियल में यह अजवाइन नहीं आती इसमें यह अलवर ना प्लांट है और कि सतनो प्लांट दा आने के खासी होता है यह अजवाइन दाशन कै लिए भी बहुत अच्छी से यूज आता है तो बहुत हैल इपलांक देखानी असे इक वराइटी होती है और इसके लिए आपको देख सकते हैं किस तरह से شएड्च को टीसे मार्बल पी शेडा перायट तो य के कहर कारनी है कैसे आप देख सकते हैं देखें इसमें अरियल रूटस भी आ रही है यह मैंनी प्लांट और यहां मैंनी प्लांट आपको दिखाती हूँ कि कितने अच्छे से पूशी हो रखा है और डेकोरेशन का भी काम कर रहा है यह देखें इस तरह से गेट के ऊपर तक आ तो इस तरह से आप मनी प्लांट को ग्रो कर सकते हैं तो इससे शायद आपको आइडिया भी मिल जाएगा यहाँ पर मॉसस्टिक है यह मॉसस्टिक से भी क्या होता है कि जब रूर्स इस पर भी जाती ना तो इससे भी मॉस्ट्रिशन लेती रहती है तो प्लांट सैदी बना र यहाँ पर मनी प्लांट नहीं यह पान वाला प्लांट है इसको मॉसस्टिक पर लगा रखा तक इसकी ग्रोत अच्छा से रहे यह पान की डिफ्रेंट डिफ्रेंट वराइटी है लेकिन अच्छे से मॉस्ट्र नमी रहती है तो इस तरह से आपको अलरड़ी बताई थी तो प्लांट को ज्यादा धूप नहीं चीए लेकिन अच्छे से मॉश्चर नमी रहे देखो आप मिटी में नमी है तो इस तरह से आप इसको भी लगा सकते हैं यह देखिए एक और खुबसूरत प्लांट इसकी लीव आप देख सकते हैं कि इस तरह से शेड्स में है येलो ग्रीन शेड में और ये ड्राफ वश्च की लिए एयर्लिया इस प्लांट का नेम है एयर्लिया date? यह रखने और ये ये और बया से दिया में रखना है इसको तो अब धेख सकते हैं कि यहां पर धूप आते हैं यहां तक यहां धूप नहीं इन chem का नेम मुझे नहीं पता है सौरी तो यह भी बहुत अच्छा सा प्लांट है आप भी प्लांट लगा के अपने घर का जो बाहर गेट वगर है वहाँ पर अच्छे से डेकोरेशन कर सकते हैं प्लांट से क्या होता है ग्रीन इफेक्ट भी देता है एक एनर्जीटिक एफेक्ट देता है आपको काफी प्लांट से वो भी तो उससे आपको भी आइडिया मिल जाएगा कि कौन-कौन से प्लांट सम रख सकते हैं किस तरह से लगा सकते हैं यह जीजी प्लांट है इसकी लीव्स का स्ट्रेक्चर आप देख सकते हैं किस तरह से इसकी लीवस आती है और बहुत हाड़ी प्लांट है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है और एक एर पुरिफायर प्लांट है जिससे से स्नेक प्लांट वगर होता है वैसे ही यह 24 आर्स ऑक्सिजन देता है तो एक एर प्लांट है इसका नाम है जीजी प्लांट तो इसको भी आप अंदर घर पर डेकोरेशन के लिए लगा सकते हैं काफी शाइनी से फलावर यह से लगाता है लेकिन यह प्लास्टिक वाले नहीं है यह रियल फलावर है रियल प्लांट है इसकी जैख सकते हैं किस तरह से मिटीम inventive किसी से मिटी बनी भी यह त्टीम इए इसकी जो डार्ग ब्लेक कलर ना अच्छे से कोऊटोंग कितनी सप प्लंट्स अपने पोट्स को डेकरेट कर सकते हैं यहां से जल्दी सहिस इसमें प्लनर लखाएगी करें ए अपने प्लंट्स को प्रे में आप्रे में और क्र सकते हैं और यहां पर और कोशल स्विदिग कर सकते हैं यहां Par 005q év music sap आप चारकोल, कोईला वगर यूज़ कर सकते हैं, बट इसी तरह का potting soil होना चीज़ का, मिट्टी में नहीं लगता है, और्किड है यह और यहाँ पर money plant, same way moss stick के थुरू, यहाँ पर आप देख सकते हैं, support दिया वहा है इसको, और बहुत ही सुन्दर लग रहा है, तो कहीं लोग है न, artificial plant से भी interior decorate करते हैं, अपना interior, जो decoration करते हैं, तो उनमें यह कहूंगे, कि जितना आप natural plant से करते हैं, real plant से, उसका एक अलग ही look आता है, उसकी growth को देखने में, उसकी मिलब एक एक activity, जो plants की भी activity होती है, कब new leaf आ रही ह वो देखना बहुत ही अच्छा लगता है, artificial plant लगाओगे, आप तो उसमें तो कोई growth होने वाली है नहीं, तो daily daily आप उसको देखोगे भी नहीं, देखोगे नहीं, तो positive vibes भी नहीं आएगी, तो real plant से decoration करें, artificial plant ना लगाएं, आप जितने हो सके real plant लगाएं, वो आपको oxygen भी देखोगे, positive vibes भी देखोगे, और आपकी घर को एक नया look भी देखोगे, आपकी घर को एक नया look भी देखोगे, तो बस आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, और वीडियो पसंद आया हो तो like, share, subscribe जरूर करें, ज्यादा साधा plants लगाएं, और घर में real plant ओकी बाइ